जब हम बात करते हैं हाई परफॉर्मेंस ऑटोमोबाइल्स की तो ऑटोमोबाइल्स ट्रांसमिशन ही आसान और विश्वसनीय ड्राइविंग के लिए सबसे लोकप्रिय ऑप्शन है। इस वीडियो में हम इस कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म के काम करने के सिद्धांतों को आसान और लॉजिकल तरीके से एक्सप्लोर करेंगे। इसके लिए हम Allison ट्रांसमिशन द्वारा डेवलप किए गए ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का इस्तेमाल करेंगे। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन planetary gear set के आधार पर काम करते हैं। इस प्रोसेस को समझने के लिए चलिए प्लैनेटरी गियर सेट के कुछ बेसिक पार्ट्स को देखते हैं। प्लैनेटरी गियर सेट्स में दो इनपुट और एक आउटपुट होता है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आउटपुट रोटेशन को प्लैनेट कैरियर से ड्रॉ किया जाता है। दो इनपुट्स को रिंग और सन गियर्स के साथ कनेक्ट किया जाता है। अब चलिए देखते हैं कि इनपुट पर अलग अलग स्पीड लगाने से आउटपुट स्पीड पर क्या असर पड़ता है। यहाँ पर रिंग गियर रुका हुआ है और रोटेशन केवल सन गियर को दिया जा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस वजह से कैरियर स्पिन करने लगेगा। रिंग गियर भी रोटेट कर रहा है। रिंग और सन गियर दोनों ही सेम स्पीड से रोटेट कर रहे हैं। इस केस में ये पूरा मैकेनिज्म एक सिंगल यूनिट की तरह चल रहा है। अब रिंग गियर की स्पीड को थोड़ा बढ़ाया जाता है। सन गियर को उल्टी दिशा में घुमाने का नतीजा रिवर्स गियर होगा। तो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑपरेशन केवल रिंग और सन गियर को अलग अलग रोटेशनल स्पीड देने पर निर्भर करता है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की खूबसूरती यह है कि कुछ ही क्लच पैक्स की मदद से बहुत आसानी से स्पीड को बदला जा सकता है। आने वाले सेक्शंस में हम देखेंगे कि Allison में ऐसा कैसे अचीव किया जाता है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में इनपुट और आउटपुट शाफ्ट्स के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं होता। इन दोनों के बीच में एक इंटरमीडिएट शाफ्ट होता है। इसके साथ ही पावर देने के लिए दो क्लच पैक्स का इस्तेमाल किया जाता है। क्लच पैक साथ में प्रेस करने से हब केस के साथ लॉक हो जाएगा। ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का सबसे आसान फॉर्म है। इसको दिमाग में रखते हुए चलिए देखते हैं कि पहला गियर कैसे काम करता है। जब पहला क्लच पैक अप्लाई किया जाता है तो इनपुट शाफ्ट इंटरमीडिएट शाफ्ट से कनेक्ट हो जाएगा। दूसरी तरफ़, अगर दूसरा क्लच पैक अप्लाई किया जाए तो रिंग गियर केस के साथ कनेक्ट हो जाएगा, जो रिंग गियर को रोक देगा।
पहला गियर अचीव करने के लिए दोनों ही क्लच पैक्स को साथ में अप्लाई करिए। आप देख सकते हैं कि इनपुट शाफ्ट सन गियर को घुमाएगा, क्योंकि रिंग गियर रुका हुआ है। आउटपुट शाफ्ट इनपुट स्पीड की वन थर्ड स्पीड से रोटेट होने लगेगा, जैसे कि दिखाया जा रहा है। एडिशनल गियर रेशियो अचीव करने के लिए आपको एक और प्लैनेटरी गियर सेट जोड़ना होगा। यह तो अब क्लियर है कि C1 अप्लाई करना दोनों ही सन गियर्स को हमेशा इनपुट शाफ्ट की स्पीड से रोटेट करेगा। अगर हम C4 भी अप्लाई कर दें तो दूसरे सेट का प्लैनेट कैरियर टर्न हो जाएगा। पर ट्रिकी पार्ट यह है कि ये प्लैनेट कैरियर पहले सेट के रिंग गियर के साथ परमानेंटली जुड़ा हुआ है। तो जब C1 और C4 को साथ में अप्लाई किया जाता है तो आउटपुट सेट का रिंग गियर टर्न हो जाएगा। तो आउटपुट सेट में सिचुएशन पहले गियर जैसी ही होगी, पर यहाँ पर रिंग गियर भी घूमेगा। इसका मतलब यह है कि आउटपुट प्लैनेट कैरियर की स्पीड बढ़ जाएगी। यह ट्रांसमिशन का दूसरा गियर है। प्लैनेट कैरियर को एक हॉलो शाफ्ट के साथ भी फिट किया जाता है। इस शाफ्ट को एक रोटेटिंग क्लास मॉड्यूल की मदद से डायरेक्टली इनपुट शाफ्ट के साथ जोड़ा जा सकता है। इस पूरे अरेंजमेंट को ध्यान से देखने और समझने के लिए एक मिनट लें, बाकी पूरा प्रोसेस आसान हो जाएगा। इस सब के साथ हम चौथा गियर डायरेक्ट ड्राइव अचीव कर सकते हैं। हमें मालूम है कि डायरेक्ट ड्राइव पाने के लिए आउटपुट सेट के रिंग और सन गियर को इनपुट शाफ्ट की स्पीड से रोटेट होना पड़ेगा। अगर हम C1 और C2 अप्लाई करते हैं तो कुछ ऐसा होगा, सन और रिंग गियर दोनों ही इनपुट शाफ्ट से डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएँगे। छठे गियर को अचीव करने के लिए C1 हटाकर C4 अप्लाई करें। यहाँ पर सेकंड सेट में कैरियर को इनपुट रोटेशन दिया जाता है और रिंग गियर रुक जाता है। ये कॉम्बिनेशन सन को बहुत तेज रोटेशनल स्पीड देता है। अब हम आउटपुट में एक हाई ओवरड्राइव रेशियो अचीव कर सकते हैं। बचे हुए गियर रेशियो के लिए एक तीसरे प्लैनेटरी गियर सेट की ज़रूरत है। जैसा कि यहाँ दिखाया जा रहा है, इस सेट के सन गियर को हमेशा इनपुट शाफ्ट से कनेक्ट किया जाता है और यहाँ पर फिर से इस सेट के आउटपुट को एडजेसेंट सेट के इनपुट से कनेक्ट किया जाता है। इसका मतलब है कि C3 हमेशा दूसरे सेट के रिंग गियर को टर्न करेगा। बाकी सभी गियर रेशियो के लिए C3 हमेशा अप्लाई किया जाता है।
तीसरे गियर के लिए C1 को भी अप्लाई कर दें। पांचवें गियर के लिए C1 को हटाकर C2 apply कर दें। रिवर्स में जाने के लिए रिंग गियर क्लच C5 को भी अप्लाई करें। क्योंकि दूसरे सेट के प्लैनेट गियर्स रिवॉल्व नहीं कर सकते, वो स्पिन करेंगे, जैसा यहाँ दिखाया गया है। इस वजह से सन गियर्स का रिवर्स रोटेशन शुरू हो जाएगा। इसका नतीजा ये होगा कि फाइनल आउटपुट में रोटेशन उल्टे डायरेक्शन में होने लगेगा। एक ट्रांसमिशन कंट्रोल यूनिट ये तय करेगा कि कौन सा क्लच पैक कब अप्लाई करना है। मैनुअल ट्रांसमिशन से अलग ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में एक टॉर्क कन्वर्टर की ज़रूरत होती है। जब ट्रांसमिशन गियर में होता है और हम ब्रेक दबाते हैं तो हमें इंजन की रोटेशन को ट्रांसमिशन से अलग करना होता है। फ्लूइड कपलिंग के साथ एक टॉर्क कन्वर्टर हमें ये अचीव करने में मदद करता है। टॉर्क कन्वर्टर्स के बारे में और जानने के लिए इस वीडियो को देखें। Thank you.